हेलो डियर एस्पिरेंट्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी की एग्जाम की प्रिपरेशन बढ़िया चल रही होगी। तो कुछ टाइम पहले ही जो है हम आपके लिए BITSAT का Logical Reasoning और English का बैच वन लेके आए थे। तो उसमें जो है स्टूडेंट्स ने उस कोर्स को काफी ज्यादा पसंद किया और उनका रिस्पॉन्स काफी बढ़िया रहा। तो अगेन जो है स्टूडेंट्स की डिमांड थी कि भैया जल्दी से जो है इसका न्यू बैच लाइए, तो हम लेके आ गए हैं आपके लिए BITSAT का Logical Reasoning and English का बैच टू। और यहाँ पे जो है हमारा टारगेट है कि ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स को जो है 80 प्लस स्कोर करवाना है Logical Reasoning और English में। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर BITSAT में जो है ये Logical Reasoning और English हमारे लिए इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि इस बार आप इन दोनों ही सेक्शंस को जो है अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते। तो एक बार अगर हम BITSAT के 2022 का सब्जेक्ट वाइज मार्क्स पे वेटेज पे जो है नजर डालें, तो यहाँ पे जैसा कि आपको दिख रहा है कि मैथ्स का आपका वेटेज रहेगा 120 मार्क्स का, आपके फिजिक्स का वेटेज रहेगा 90 मार्क्स का, केमिस्ट्री का वेटेज रहेगा 90 मार्क्स का और Logical Reasoning and English sections मिला के जो है वेटेज रहेगा 90 मार्क्स। यानी भाई फिजिक्स, केमिस्ट्री और Logical Reasoning English सबका जो वेटेज है वो सेम रहने वाला है। तो भाई इन दोनों सेक्शंस को जो है आप सिंपली अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते, आपको जो है इन पे भी उतना ही ध्यान देना पड़ेगा जितना कि आप बाकी सब्जेक्ट्स पे दे रहे हैं। तो इसी चीज को समझते हुए हम आपके लिए जो है इस कोर्स को लेके आए हैं और ये कोर्स हर एक BITSAT एस्पिरेंट के लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि वो बाकी सब्जेक्ट्स पे जो है प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो सबसे पहले अगर हम देखें कि Logical Reasoning और English जो है वो हमारे लिए काफी ज्यादा स्कोरिंग सेक्शन हो जाता है। तो जिन स्टूडेंट्स को भी यार पुराना कुछ भी ऐसा नॉलेज नहीं है, उनको ऐसी कोई रिक्वायरमेंट भी नहीं है कि आपको Logical Reasoning and English के लिए पहला कुछ आना चाहिए। आपने अगर न्यू स्टार्ट भी लिया, इस कोर्स में जो है आपने एनरोल किया, तो आप चीजों को धीमे-धीमे सीख जाएँगे। बेसिकली इसमें जो है आपका एप्टीट्यूड अच्छा होना चाहिए। एंड एप्टीट्यूड अच्छा कैसे होता है? जब हमें जो है वैरायटी ऑफ क्वेश्चन सॉल्व करने का मौका मिलता है, उनमें जो है कुछ ट्रिक्स सीखने को मिलता है जिसकी मदद से हमारी स्पीड इंप्रूव हो जाए। तो ये सब चीजें तो आपको इस कोर्स में सिखाई जा रही है। और अगर आपकी स्पीड एंड एक्यूरेसी अच्छी रही तो आप 90 आउट ऑफ 90 भी स्कोर कर सकते हैं। ये चीज जो है आप इतने कॉन्फिडेंस के साथ फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स के लिए नहीं कह सकते कि हाँ मैं जाके जो है फिजिक्स में फुल ले आऊँगा या केमिस्ट्री में फुल ले आऊँगा। अब अगर हम देखें कि ये जो हमारा कोर्स है Logical Reasoning and English का, ये आपको किस तरीके से हेल्प कर सकता है आपके BITSAT 2022 में, तो हमें जो है लेवल पता है BITSAT के एग्जाम का किस तरीके से रहेगा और इस बार जो है पैटर्न चेंज रहा है तो उस हिसाब से ही हमने आपके लिए कंटेंट को जो है प्रिपेयर करके रखा है। प्लस आपके जो ब्रोशर में सिलेबस है हम प्रॉपरली उसी के साथ स्टिक कर रहे हैं। आपको ऐसा नहीं है कि कुछ भी जो है एक्स्ट्रा चीजें कवर कर दी है, और जो चीजें हमें लगी कि वो आपको जो है एक्स्ट्रा इसलिए करानी चाहिए क्योंकि आपके जो है पिछले पेपर्स में उस टाइप के क्वेश्चंस देखे गए, तो वो चीजें भी जो है हमने इस कोर्स में आपके लिए कवर करी है।
ऐसा भी नहीं कर सकते थे कि आपके जैसे ग्रामर, वोकैब, तो इसमें तो आप स्कूल में बहुत टाइम तक जो है पढ़ते आते चीजें और काफी सारी चीजें रहती है, तो हमें जो है उतना पढ़ने की जरूरत नहीं है, बल्कि BITSAT में जितनी चीजें रेलिवेंट है हमने वो चीजें कवर की है ताकि जो है आप इजीली इसमें जो है मार्क्स स्कोर कर पाए। प्लस पूरे कोर्स के टाइम पे आपको जो टिप्स और ट्रिक्स सिखाई जाएगी वो आपके लिए बहुत ज्यादा जो है इंपॉर्टेंट रहेगी। अब अगर हम देखें कि इस कोर्स में जो है आपको क्या-क्या चीजें ऑफर की जा रही है, तो सबसे पहले आ जाते हैं आपके वीडियो लेक्चर्स। वीडियो लेक्चर्स आपके दो टाइप के रहेंगे, एक तो रहेगा आपका लाइव, दूसरा रहेगा आपका रिकॉर्डेड सेशन। तो रिकॉर्डेड सेशंस में आपका जो है पूरा कवर अप हो जाएगा जो जो आपको ब्रोशर में चीजें दी है। अब उसमें अगर आपको कुछ डाउट आता है या फिर आपको जो है डीपीपी में डाउट आता है तो वो चीजें आप लाइव लेक्चर्स में जो है कवर कर सकते हैं। और ज-, एक चीज ये है कि Logical Reasoning के लिए ऐसी आपकी कोई खास थ्योरी नहीं होती है, ठीक है, तो आपको जितने ज्यादा आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे उतने ज्यादा हेल्प होती है। बट ये कोर्स की खासियत ये है कि Logical Reasoning में आपको इतनी बढ़िया ट्रिक्स सिखाई जाएगी जिसकी मदद से नॉर्मल स्टूडेंट्स जो है क्वेश्चन में जितना टाइम लेते हैं उससे आप जो है जल्दी सॉल्व कर पाए। तो जब चीजें आपके दिमाग में जो है फिट हो जाएगी, आपको पता है कि एग्जाम में आप किस टाइप के क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो डेफिनेटली यार आप जो है उसे जल्दी कर पाएंगे। English के लिए भी जो है आपकी पूरी रेलिवेंट थ्योरी कराई गई है जो कि आपकी BITSAT ब्रोशर में दी है, साथ ही साथ बहुत बढ़िया उसमें जो है इलस्ट्रेशंस लिए गए हैं ताकि आपको हर टाइप के क्वेश्चन के बारे में आइडिया मिले। लाइव सेशंस में तो आपको जैसा कि मैंने बताया डाउट्स लिए जाएंगे। और एक और इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपको सारे लाइव सेशंस की जो है रिकॉर्डिंग्स भी मिलेगी, तो किसी वजह से अगर कोई स्टूडेंट जो है लाइव सेशन को अटेंड नहीं कर पाया तो वो जो है बाद में उन रिकॉर्डिंग्स को देख सकता है। अब अगर मैं बात करूं इसके अलावा आपको कोर्स में क्या दिया जाएगा, तो इसमें जो है कोर्स के साथ आपको डीपीपीस दी जाएगी, ठीक है। तो वीडियो लेक्चर्स में तो भाई आपने कुछ चीजें सीखी, अब उनको इंप्लीमेंट भी करते हुए आपको आना चाहिए, तो डीपीपीस आपको इस चीज में हेल्प करेगी कि जो चीज आपने वहां सीखी अब जो है आपको सेल्फ प्रैक्टिस में यूज करें। और सारे ही जो आपके क्वेश्चन है वो एकदम BITSAT लेवल के रखे गए हैं, प्लस आपके लेटेस्ट पैटर्न पे बेस्ड है। तो ये चीजें आपको हेल्प करेगी कि भाई BITSAT से पहले ही जो है आप उन क्वेश्चंस का एक एक्सपीरियंस ले ले। इसके अलावा जो है आपको इसके अंदर एक्स्ट्रा रिसोर्स एक बुकलेट दी जाएगी English के लिए। तो बेसिकली English में जो है आप कुछ ऐसी चीजें भी होती है जो कि आपको एक्स्ट्रा की पढ़ना चाहिए, तो वो चीजें भी आपको इस बुकलेट में दी जाएगी ताकि जो है आप सेल्फ स्टडी से भी कुछ चीजों को जो है इंप्रूव कर पाए। तो ग्रामर और वोकैब के लिए वो रूल्स आपके काफी ज्यादा काम आएंगे और उसके अंदर कुछ टिप्स और ट्रिक्स भी आपको दी जाएगी। तो ये सब चीजें जो है ये आपको दी जा रही है जिसकी मदद से जो है आप BITSAT के Logical Reasoning और English सेक्शन में एक बहुत बढ़िया स्कोर ला सकते हैं। तो अब जो है कोर्स में एनरोल करने का प्रोसीजर क्या रहेगा, तो कोर्स में सिंपली एनरोल करने के लिए आपको हमारी वेबसाइट 10Qchallenge.in पे विजिट करना है। खुद को सबसे पहले जो है रजिस्टर कर लीजिए और कोर्सेज के अंडर में जो है तो ऊपर आपको कोर्सेज दिख रहा होगा, उसके अंदर BITSAT पे क्लिक करिए। BITSAT के बाद आपको जो है सेकंड नंबर पे BITSAT LR and English course batch two दिख रहा होगा, उसको ऐड टू कार्ट करिए। एंड देन जो है व्यू कार्ट में अगर आप देखेंगे तो वो कोर्स आपका ऐड हो चुका होगा। वहां पे जाके early bird discount coupon code लगाइए। तो early bird discount coupon code से जो है आपको एक बढ़िया सा डिस्काउंट मिल जाएगा। बट ध्यान रखिएगा, ये जो आपका early bird discount coupon code है ये सिर्फ फर्स्ट फिफ्टी स्टूडेंट्स के लिए है। और हम, हमने जो है अपनी कम्युनिटी पोस्ट में एक पहले ही निकाल दिया था जिसके अंदर काफी सारे स्टूडेंट्स पहले ही इस कोर्स में एनरोल कर चुके हैं, तो सीट्स ऑलरेडी कम बची है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको इस कोर्स का हिस्सा बनना है तो जल्द से जल्द जो है इसमें एनरोल कर लीजिए। तो यार आप लोगों की जितनी हम जो है हेल्प प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है, अपने चैनल पे भी हम लगातार आपके लिए बढ़िया कंटेंट ला रहे हैं। साथ ही साथ हम अपने कोर्स में भी ये ध्यान रख रहे हैं कि जो भी स्टूडेंट्स हमारे कोर्स में एनरोल कर रहे हैं उनको जो है चीजें प्रोडक्टिव लगे और वो उनको जो है एफिशिएंटली अपनी एग्जाम में यूज कर पाए। तो आप भी जो है हमारे कोर्स का हिस्सा बन सकते हैं। चलिए इसी तरीके से जो है हमारे चैनल को प्यार और सपोर्ट दिखाते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.